नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तारकेश्वर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Mobile Ek Kida. दोस्तों आज के टाइम में हम तीन घंटे बिना पानी के रह सकते हैं, बिना खाना के रह सकते हैं, लेकिन तीस मिनट बिना इंटरनेट का रहना बड़ा मुश्किल है। दोस्तों आपने कभी सोचा है पूरा वर्ल्ड में internet kaise chalta hai, इंटरनेट की शुरुआत कहाँ से हुआ और कब से हुआ? आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक देखना। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग जानकारी आप लोगों के लिए लेकर आते रहता हूं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इंटरनेट दो शब्दों से मिलकर बना है, इंटर प्लस नेट। इंटर का मतलब होता है पारस्परिक और नेट का मतलब होता है नेटवर्क, अर्थात जो पूरे संसार के कंप्यूटर नेटवर्क को सैटेलाइट और टेलीफोन के माध्यम से आपस में जोड़ता है। कंप्यूटर नेटवर्क को जोड़ने की पहल M I T United State में उन्नीस सौ साठ में हुई थी और पहला भेजा गया संदेश एल ओ जी वाई था। दरअसल असल शब्द था लॉगिन, लेकिन कंप्यूटर नेटवर्क लेटर जी के भारी भरकम डाटा लोड सह नहीं पाया और क्रैश हो गया। जब हम गूगल पर सर्च करने के लिए कोई शब्द टाइप करते हैं तो उससे संबंधित जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए जी जीरो पॉइंट टू सेकेंड में लगभग एक हज़ार कंप्यूटर का इस्तेमाल करता है। दोस्तों इंटरनेट सूचना तकनीक की सबसे आधुनिक प्रणाली है। इंटरनेट को आप विभिन्न कंप्यूटर नेटवर्क का एक विश्व स्तरीय समूह कह सकते हैं। इस नेटवर्क में हजारों और लाखों कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े हैं। कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन द्वारा इंटरनेट से जोड़ा जाता है, लेकिन इसके अतिरिक्त भी बहुत से साधन हैं जिसमें कंप्यूटर को इंटरनेट से जुड़ सकता है। इंटरनेट किसी कंपनी या सरकार के अधीन नहीं होता। इसमें बहुत से सर्वर जुड़े हैं जो अलग अलग संस्थाओं या प्राइवेट कंपनियों के होते हैं। कुछ प्रचलित इंटरनेट सेवाएं जैसे Gopher, file transfer protocol, world wide web प्रयोग इंटरनेट में जानकारियां प्राप्त करने के लिए होता है। इंटरनेट को हम विश्वव्यापी विज्ञापन के माध्यम कह सकते हैं। किसी उत्पाद के माध्यम के बारे में विश्व स्तर पर सर्वेक्षण करने के लिए यह सबसे आसान व सस्ता माध्यम है। दोस्तों इंटरनेट क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर पर आधारित है, जिसमें आपका कंप्यूटर या मोबाइल जो इंटरनेट पर मौजूद सूचनाओं का प्रयोग कर रहे हैं वह क्लाइंट कहलाते हैं और जहां यह सूचना सुरक्षित रखी है उन्हें हम सर्वर कहते हैं। दोस्तों प्राय इंटरनेट पर मौजूद सूचनाओं को देखने के लिए हम वेब ब्राउज़र का प्रयोग करते हैं। ये क्लाइंट प्रोग्राम होते हैं। दोस्तों वेब ब्राउज़र का यूज कर इंटरनेट पर उपलब्ध विभिन्न सेवाओं का यूज कर सकते हैं। दोस्तों आइए जानते हैं इंटरनेट का इतिहास। दोस्तों इंटरनेट का प्रयोग अमेरिका की सेना के लिए किया गया था। शीत युद्ध के समय अमेरिकन सेना एक अच्छी बड़ी विश्वसनीय संचार सेवा चाहती थी। उन्नीस सौ उनहत्तर में एप्रानेट नाम का एक नेटवर्क बनाया गया जो चार कंप्यूटर को जोड़कर बनाया गया था। तब इंटरनेट की प्रगति सही तरीके से चालू हुई। उन्नीस सौ बहत्तर तक इसमें जुड़ने वाले कंप्यूटर की संख्या सैंतीस हो गई थी। उन्नीस सौ तिहत्तर तक इसका विस्तार इंग्लैंड और नॉर्वे तक हो गया। उन्नीस सौ चौहत्तर में अर्पानेट को सामान्य लोगों के लिए प्रयोग में लाया गया, जिसे टेलनेट के नाम से जाना गया। उन्नीस सौ बिरासी में नेटवर्क के लिए सामान्य नियम बनाए गए, उन्हें प्रोटोकॉल कहा गया है। इन प्रोटोकॉल को T C P I P transmission control protocol, internet protocol के नाम से जाना गया। उन्नीस सौ नब्बे में अर्पानेट को समाप्त कर दिया गया था तथा नेटवर्क ऑफ नेटवर्क के रूप में इंटरनेट बना रहा। वर्तमान में इंटरनेट के माध्यम से लाखों या करोड़ों कंप्यूटर को एक दूसरे से जुड़े हैं। दोस्तों उन्नीस सौ नब्बे में अर्पानेट को समाप्त कर दिया गया तथा नेटवर्क ऑफ नेटवर्क के रूप में इंटरनेट बना रहा। वर्तमान में इंटरनेट के माध्यम से लाखों या करोड़ों कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े हैं। बी एस एन एल विदेश संचार निगम लिमिटेड भारत में इंटरनेट के लिए नेटवर्क की सेवाएं प्रदान करती है। दोस्तों हम किसी भी मोबाइल या कंप्यूटर में इंटरनेट चलाते हैं उसको I P कहते हैं। I S P यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। दोस्तों जैसे कि B S N L, Jio, Airtel, Idea, उन सारी तमाम कंपनियां जो हमसे कुछ पैसा लेकर हमें इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध कराते हैं। इंटरनेट को चलने के लिए कुछ नियमों को पालन करना होता है, जिसे हम प्रोटोकॉल कहते हैं, और इंटरनेट टी सी पी प्रोटोकॉल का प्रयोग होता है, जिसे हम ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल भी कहते हैं। अंत में और एक चीज़, इंटरनेट में जितनी भी सूचनाएं मौजूद है उसको ब्राउज करने के लिए, उन्हें देखने के लिए हम एक स्पेशल सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हैं, जिसे हम वेब ब्राउज़र कहते हैं, जैसे गूगल क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर और मोजिला फायरफॉक्स इत्यादि। दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। चैनल में अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल वाली घंटी दबा दे ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तब तक अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ।